Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं GTT Order के बारे में। आप में से बहुत सारे बंदे के क्वेरीज आता रहता है, मैसेज आता रहता है कि सर GTT Order क्या है, GTT Order को हम लोग कैसे प्लेस कर सकते हैं और GTT Order ka faide क्या हैं। तो यही तीन चीज़ के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो मैं अपना मोबाइल के स्क्रीन में जाके आप लोगों को डिटेल्स में दिखाने वाला हूँ GTT Order को कैसे प्लेस किया जाता है और GTT Order क्या है और GTT Order का मेन फ़ायदे क्या है। तो चलिए सबसे पहले इसका फुल फॉर्म से शुरू करते हैं। जीटीटी का फुल फॉर्म होता है good till triggered. Good till triggered का मतलब यही है कि जब तक आपका ऑर्डर ट्रिगर नहीं होता है तब तक आपका ऑर्डर कैंसिल नहीं होगा। इन जनरली क्या होता है, आपको कोई अगर स्टॉक ख़रीदना होता है तो आप क्या करते हैं, ऑर्डर को लिमिट ऑर्डर में लगा के छोड़ देते हैं और जिस प्राइस में आपने लिमिट ऑर्डर लगाए हैं उस ऑर्डर में अगर नहीं गया पूरा दिन में तो वो साढ़े तीन बजे तक वो कैंसिल हो जाता है। लेकिन GTT Order में क्या होता है, आप मान लीजिए आज लगा के छोड़ दिए और आज मार्केट उस रेट में नहीं आया, लेकिन फिर भी वो दूसरा दिन भी मान लीजिए आ गया तो दूसरा दिन वो ट्रिगर हो जाएगा। इसका मतलब GTT Order का टाइमिंग रहता है एक साल तक। मान लीजिए आप ये आज लगा दिए हैं कोई ऑर्डर, बाई या सेल ऑर्डर, और एक साल के अंदर कभी भी अगर उस रेट में जाता है तो आपका ऑर्डर ट्रिगर हो जाता है। यही है इस GTT Order का मेन फ़ायदा। और जिन लोगों के पास कोई टाइम नहीं होता इतना, उन लोगों के लिए GTT Order बहुत ही काम का चीज़ है, क्योंकि जिन लोगों के पास रोज़ मार्केट को ट्रैक करने के लिए टाइम नहीं होता है वो लोग लगा के छोड़ सकते हैं कि और अपना टाइम में जब मार्केट उस रेट में आएगा तब वो बाई हो जाएगा और सेल भी हो जाएगा। तो GTT Order को कैसे लगाना है और GTT Order का और भी फ़ायदे क्या है, तो चलिए हम अपना मोबाइल के स्क्रीन में जाके देख लेते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल में पहले बार आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में रोज़ आप लोगों को ट्रेडिंग का रिलेटेड वीडियोस मिलता रहता है और मैं खुद लाइव आता रहता हूँ लाइव ट्रेडिंग शेयर करने के लिए। और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी हम लोग ज़ेरोधा के स्क्रीन के ऊपर आ गए हैं। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, कोई स्टॉक अगर हम लोगों को ख़रीदना हो तो हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए आपको HDFC bank का स्टॉक को ख़रीदना है तो आप लोग क्या करते हो, बाई में जाते हो। आपको मान लीजिए अभी पंद्रह हज़ार सोलह चल रहा है, आप मान लीजिए इसको आप ख़रीदना चाहते हो पंद्रह हज़ार दस में, पंद्रह हज़ार दस में लगा के लिमिट में लगा के छोड़ देते हो, ठीक है। तो आपका ये ऑर्डर चला जाता है पेंडिंग में। अगर आज के दिन HDFC bank पंद्रह हज़ार दस तक गया तब तो ठीक है, आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। और अगर नहीं जाता है आज के दिन तो आपका ये ऑर्डर जो है ये ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। अगर HDFC bank 1510 तक गया आज तो आपका ये ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, नहीं तो आपका ये ऑर्डर ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। ऐसे ही अगर आप मान लीजिए कोई स्टॉक को आप सेल करना चाहते हो, ठीक है, आप मान लीजिए HDFC bank को सेल करना चाहते हो पंद्रह सौ बीस में, और 1520 में अगर नहीं गया आज मार्केट साढ़े तीन बजे तक, आपका ऑर्डर ये ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा काम आता है GTT Order का। तो GTT Order का मेन फ़ायदा यही है कि GTT order आप आज लगा के छोड़ दीजिए, इसको आप एक साल तक, एक साल के अंदर आप जिस रेट पे लगा के छोड़ दोगे उस रेट पे अगर एक साल के अंदर चला जाता है तो आपका वो ऑर्डर ऑटोमेटिक प्लेस हो जाएगा। ठीक है, तो ऑटोमेटिक ही अगर अगर आप बाई करना चाहते हो तो वो ऑटोमेटिक बाई हो जाएगा, और अगर आप सेल करना चाहते हो तो एक साल के अंदर आपने जो प्राइस लगा के रख, रखे हो उस प्राइस में सेल भी हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं GTT order लगाता कैसे है। देखिए, आप मान लीजिए GTT HDFC bank का आप शेयर लेना चाहते हो तो आपको क्या करना है, HDFC bank के नीचे जो यहाँ पे व्यू चार्ट है लिखा है और इसके दाहिने तरफ लिखा होगा क्रिएट GTT में आपको प्रेस करना है। और क्रिएट GTT में आप प्रेस करने के बाद यहाँ पे ऊपर लिखा होगा बाई, एक में लिखा है बाई, एक में लिखा है सेल। ठीक है, अगर आपको बाई करना है तो बाई में दबाना है, अगर सेल करना है तो सेल में दबाना है। तो आप अभी मान लीजिए आप बाई करना चाहते हो तो आप बाई करने के लिए आपको पहले यहाँ पे नीचे जो क्वांटिटी है, क्वांटिटी आप यहाँ पे लिख दीजिए। मान लीजिए ये क्वांटिटी आपको लेना है, यहाँ पे आपको ट्रिगर प्राइस भी सिलेक्ट करना है। आप मान लीजिए इस पंद्रह सौ के रेट में लेना है आपको, तो आपको यहाँ पे पंद्रह सौ लिख देना है। ये है ट्रिगर प्राइस। ठीक है, ट्रिगर प्राइस का मतलब यही है, जब मार्केट HDFC bank का जब पंद्रह सौ रेट में आएगा तो ये ट्रिगर हो जाएगा और इसका कॉन्ट्रैक्ट एनएसई के पास चला जाएगा। ठीक है, और नीचे भी आपको प्राइस भी देना है, आप किस प्राइस पे लेना चाहते हो। आप मान लीजिए पंद्रह सौ पंद्रह सौ यहाँ पे एक दे दिए, ठीक है, पंद्रह सौ एक यहाँ पे प्राइस दे दिए। तो जहाँ पे जो ट्रिगर प्राइस है, ट्रिगर प्राइस से एक दो रुपया ऊपर ही देना है। जब HDFC bank पंद्रह सौ हिट करेगा तब आपका ये कॉन्ट्रैक्ट चला जाएगा एनएसई के पास, और उसके बाद जब पंद्रह सौ एक हो जाएगा ये ऑटोमेटिक आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। तो यहाँ पे सेट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको क्रिएट GTT में क्लिक कर देना है। जब क्लिक कर देते हैं ऑर्डर में आप जाओगे तो यहाँ पे आप GTT में जाके देख सकते हो कि यहाँ पे आपका एक GTT order place हो गया है। HDFC bank एक साल के अंदर जब भी पंद्रह सौ के रेट में जाएगा आपका ये ऑर्डर ऑटोमेटिक प्लेस हो जाएगा। ठीक है, तो अभी चलिए देखते हैं इसको सेल कैसे, सेल ऑर्डर कैसे लगाया जाता है। मान लीजिए HDFC bank को आप GTT, यहाँ पे GTT में क्लिक कीजिए, आपको सेल करना है तो सेल पे क्लिक कीजिए। पंद्रह सौ पचास में आप सेल करना चाहते हो तो ये ट्रिगर प्राइस यहाँ पे दे दिए आपने, पंद्रह सौ पचास लिख दिए। ठीक है, और यहाँ पे आपको लिखना है प्राइस में, आप मान लीजिए पंद्रह सौ फोर्टी नाइन यहाँ पे लिख दिए। तो बाई के टाइम आपको ख्याल रखना है, जो ट्रिगर प्राइस देते हो और जो ओरिजिनल प्राइस आप देते हो उसमें थोड़ा एक पॉइंट का गैप रखना और एक पॉइंट ज़्यादा देना, और जब सेल करते हो ट्रिगर प्राइस से एक दो पॉइंट नीचे देना। ठीक है, तो यहाँ पे आपने सेट कर दिया प्राइस देके और क्वांटिटी आपको जितना देना है क्वांटिटी दे दिया करके आप क्रिएट जीटीटी कर सकते हो। करने के बाद आपका जीटीटी प्लेस हो जाता है। देखिए यहाँ पे जीटीटी आपका प्लेस हो गया है, पंद्रह सौ पचास में आपका सेल ऑर्डर लग गया है। तो जब आप पंद्रह सौ पचास में जाएगा H D F C bank, तब ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा एक साल के अंदर। और यहाँ से आप लोग इस जीटीटी ऑर्डर को डिलीट भी कर सकते हो, मॉडिफाई भी कर सकते हो, चार्ट को भी देख सकते हो। हर तरह का फैसिलिटी आपको दिया हुआ है, यहाँ से ही आप लोग यूज़ कर सकते हो। और इस जीटीटी ऑर्डर का मेन फ़ायदा ये है कि ये जीटीटी ऑर्डर एक साल तक वैलिड रहता है। एक साल के अंदर कभी भी जो आपने प्राइस सिलेक्ट करके रखा है उस प्राइस में अगर जाए तो वो प्राइस आपका एग्जीक्यूट हो जाता है, आपका ऑर्डर प्लेस हो जाता है। और एक बार एक जीटीटी में आप 50 एक साथ जीटीटी ऑर्डर को प्लेस कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा खास फ़ायदा दे रखा है। 50 से ज़्यादा हम लोगों को लगता नहीं है, 50 बहुत ज़्यादा होता है, एक साथ 50 ऑर्डर प्लेस करना, ये भी बहुत अच्छा एक फैसिलिटी दे रखा है। और जीटीटी ऑर्डर को यूज़ करने के लिए हम लोग को एक्स्ट्रा कोई चार्ज नहीं देना पड़ता है। जीटीटी ऑर्डर एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है यूज़ करने के लिए। और एक ख़ास पॉइंट, जीटीटी ऑर्डर हमेशा मार्केट टाइम पे ही प्लेस होता है। अगर जीटीटी में सेल ऑर्डर लगाना चाहते हो तो आपको वो स्टॉक आपका डीमैट में होना चाहिए, तभी आप सेल ऑर्डर लगा सकते हो। और दिन में एक बार अगर आपका जीटीटी ऑर्डर ट्रिगर हो गया तो आपका जीटीटी उस दिन के लिए प्लेस हो जाता है, वो जीटीटी ऑर्डर दोबारा प्लेस नहीं होगा। मान लीजिए आप सौ सौ क्वान्टिटी आप ऑर्डर लगा के रखे हो जीटीटी का, और मान लीजिए आप जिस प्राइस में जीटीटी लगा के रखे उस प्राइस में आने के बाद वो रिटर्न चला गया, और मान लीजिए आपका पचास ही शेयर मिला है, तो आप सोच रहे हैं कि दोबारा वो जीटीटी ट्रिगर होगा, दोबारा अगर आए तो, तो वो नहीं होगा, उस दिन के लिए वो हो जाता है जीटीटी, तो उसके लिए आपको दोबारा फिर से जीटीटी ऑर्डर लगाना पड़ेगा। तो यही था आज के लिए वीडियो। आई होप आप लोगों का सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे जीटीटी ऑर्डर्स के बारे में। और भी कुछ भी आप लोगों का डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, मैं आप लोगों को डिटेल्स दे दूंगा। तो वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching my videos, love you all.